और कई बार तो ये हमारा जीवन के प्रति दृष्टिकोण ही बदल देते हैं। ऐसे ही कुछ प्रसंगों की चर्चा यहाँ पर करना चाहूंगी जो मन को तो छूते ही छूते हैं, साथ ही साथ हमें कुछ संदेश भी देते हैं। ऐसे प्रसंगों की चर्चा जो मन को तो छूते ही छूते हैं, साथ ही साथ हमें कुछ संदेश भी देते हैं। पहला प्रसंग, पत्नी का जन्मदिन था। पति ने कार उपहार स्वरूप दी। पहले तो कार की चाबियां सौंपी, फिर एक पैकेट दिया जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस सहित अन्य तमाम जरूरी कागजात थे। पत्नी का आलिंगन किया और फिर प्रेम से प्रस्ताव रखा कि प्रिय, आज बच्चों का मैं ध्यान रखूंगा, तुम कुछ देर नई कार की सवारी का आनंद लो। पत्नी मुस्कुराती हुई, धन्यवाद करती हुई चल पड़ी नई कार की सवारी का आनंद लेने। अभी मुश्किल से एक किलोमीटर ही पहुंची होगी कि नई नवेली कार सड़क के डिवाइडर से टकरा गई। उसे खुद को तो चोट नहीं आई, लेकिन नई नवेली कार पर गहरी खरोंच पड़ गई। यह देखकर वह घबरा गई कि अब मैं इनसे जाकर क्या कहूंगी और ये ये देखकर ये क्या कहेंगे। दिमाग में विचारों का तूफान अभी चल ही रहा था कि सामने से पुलिस आ गई। पुलिस ने ड्राइविंग लाइसेंस मांगा। पत्नी के हाथ कांप रहे थे, आंखों से आंसू बह रहे थे। कांपते हाथों से उसने वो पैकेट उठाया जो पति ने उसे दिया था। उस पैकेट में से ड्राइविंग लाइसेंस निकालते वक्त पत्नी का ध्यान उस पैकेट पर लगी एक छोटी सी चिट पर गया, छोटी सी पर्ची पर गया। उस पर्ची पर पति ने अपने हाथ से लिख रखा था कि प्रिय, यदि कोई दुर्घटना घट जाए तो प्लीज ये याद रखना, जिससे मैं प्रेम करता हूं वो तुम हो, कार नहीं। I repeat, पति ने उस छोटी सी चिट पर अपने हाथ से लिख रखा था कि प्रिय, जिससे मैं प्रेम करता हूं वो तुम हो, कार नहीं। फ्रॉम तुम्हें प्रेम करने वाला।
भाग्यशाली हैं वे लोग जो ये समझ चुके हैं कि हमें व्यक्तियों से प्रेम करना है और वस्तुओं का उपयोग करना है, न कि व्यक्तियों का उपयोग करना और वस्तुओं से प्रेम करना। कार पर या किसी कीमती वस्तु पर जरा सी खरोंच लग जाने पर हमारा ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन अपने दिल पर या किसी और के दिल पर लगी हुई खरोंच की तो हम परवाह ही नहीं करते। अध्यात्म गुरु मिस्टर राघव कहते हैं कि उन लोगों को कभी अनदेखा ना करें, उन लोगों को कभी अनदेखा ना करें जो तुम्हारी बहुत परवाह करते हैं। उन लोगों को कभी अनदेखा ना करें जो तुम्हारी बहुत परवाह करते हैं, वरना एक दिन एहसास होगा कि पत्थर जमा करते करते हीरा गंवा बैठे। नारायण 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 नारायण। पूर्व राष्ट्रपति श्री अब्दुल जी कलाम तो अक्सर कहा करते थे कि मेरे पास तो प्रेम करने के लिए ही समय कम पड़ता है, मेरे पास तो प्रेम करने के लिए ही समय कम पड़ता है, पता नहीं लोग नफरत के लिए कहां से समय निकाल लेते हैं। नारायण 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 नारायण। चलते हैं अगले प्रसंग की ओर, और उन प्रसंगों की चर्चा हो रही है जो मन को तो छूते ही छूते हैं, साथ ही साथ हमें कुछ संदेश भी देते हैं। अगला प्रसंग, प्रातः का समय था, ठंडी ठंडी मंद मंद हवा बह रही थी। मैंने देखा एक गुलाब का फूल खुशी से झूम रहा था। उसे खुशी से झूमते देख आसपास के पेड़ पौधों ने कहा, इतना मत इतराओ, इतना मत इतराओ, शाम होते होते तुम्हारी नाजुक पंखुड़ियां मुरझा जाएगी। इतना क्यों इतराते हो, शाम होते होते तुम्हारी ये नाजुक पंखुड़ियां मुरझा जाएगी।
फूल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि तो क्या हुआ, जितना जीवन मिला है उतना तो खुशी से जी लूं, उतना तो खुश हो लूं। आसपास के पेड़ पौधों ने फिर कहा, इतना इतराओगे, इतना झूमोगे, मालिक की नजर में आ जाओगे और वो तुम्हें तोड़ कर ले जाएगा और शाम होने से पहले पहले ही तुम्हारा ये जीवन समाप्त हो जाएगा। क्या तुम्हें डर नहीं लगता? फूल ने सहज भाव से उत्तर दिया कि हम कितना अच्छा जीवन जीते हैं ये महत्व रखता है, कितना लंबा जीवन जीते हैं ये नहीं। और मुस्कुराते हुए आगे कहा कि मेरे लिए तो जीवन का अर्थ है अपने चारों ओर खुशियां बिखेरना, सुगंध बिखेरना। ऐसा कहकर वो गुलाब का फूल पुनः खुशी से झूमने लगा। जितना जीवन मिला है उतना तो खुशी से जी लें, उतना तो खुश हो लें। हम कितना अच्छा जीवन जीते हैं ये महत्व रखता है, कितना लंबा जीवन जीते हैं ये नहीं। और जीवन का अर्थ है अपने चारों ओर खुशियां बिखेरना, सुगंध बिखेरना। इस बात पर जोर से नारायण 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 नारायण। पानी पिला। अब चलते हैं खुशी के खजाने की ओर, यानी अगले पायदान की ओर, और चर्चा करते हैं उन चीजों की जो हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व रखते हैं, प्राथमिकता रखते हैं। हमारे जीवन की प्राथमिकता है हमारा तन स्वस्थ हो, हमारा मन खुशी और आनंद से भरपूर हो, हमारे पास धन प्रचुर मात्रा में हो और हमारे आपसी संबंध घनिष्ठ और मजबूत हो, प्रेम विश्वास से भरपूर हो। ये हमारे जीवन की प्राथमिकता है और ये सारा एक दूसरे के साथ बंधे हुए हैं। यदि इसमें से एक भी कोना कमजोर पड़ता है, ये पूरा पैकेज अस्त व्यस्त हो जाता है। ये हमारे जीवन रूपी गाड़ी के चार पहिए हैं। यदि ये चारों सही रहते हैं तब हमारी जीवन रूपी गाड़ी जीवन पथ पर सरपट दौड़ती है। इन चारों के माध्यम से ही, यानी तन स्वस्थ, मन स्वस्थ, धन स्वस्थ, आपसी संबंध स्वस्थ, इस पैकेज के माध्यम से ही हम अपने जीवन में सुख भोगते हैं और इस पैकेज के माध्यम से ही हम अपने जीवन में दुख भी भोगते हैं और इस पैकेज के माध्यम से ही हम दूसरों को सुख भी देते हैं और इस पैकेज के माध्यम से ही हम दूसरों को दुख भी पहुंचाते हैं। तो ऐसा क्या करें कि हमारा ये पैकेज सही हो, क्योंकि ये पैकेज सही होगा तभी हमारे घर में है सुख, हमारे घर में है शांति, हमारे घर में है समृद्धि। ये पैकेज सही होगा तभी। और हमारे जीवन में है उन्नति, प्रगति, सफलता। कब? हमारा ये पैकेज सही होगा तभी। हमारा ये पैकेज सही होगा तभी हम जी सकते हैं एक सहज, सरल, सुंदर, स्वस्थ, सफल, संपन्न और सार्थक जीवन। तो आइए जानते हैं कि किस तरह जिएं ऐसा जीवन, यानी सुख, शांति, समृद्धि से भरा जीवन। ऐसा क्या करें कि हमारा ये पैकेज सही हो। जब ये पैकेज सही होगा, घर में है सुख, शांति, समृद्धि, जीवन में है उन्नति, प्रगति और सफलता। इस पैकेज को सही रखने का तरीका श्रीमद् भगवद गीता में 18 अध्यायों के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण ने हमें बताया है कि हमारे विचार कैसे होने चाहिए, हमारी वाणी कैसी होनी चाहिए, हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए, ताकि हमारा ये पैकेज सही रहे। पर 18 अध्याय बहुत मोटी पुस्तक, हमारे पास इतना समय नहीं है उस मोटे ग्रंथ को पढ़ने का, और यदि पढ़ भी लेते हैं तो समझ नहीं पाते उसे अपने जीवन में किस तरह उतारे। हमारी इस दुविधा को नारायण ने समझा और हमारी सुविधा के लिए उन 18 अध्यायों को 5 अध्यायों में तब्दील कर दिया, बेहद सीधी सरल भाषा में। और एक नए ग्रंथ का उदय हुआ जिसका नाम है नारायण शास्त्र।
पांच अध्याय में सीमित कर दिया। नारायण शास्त्र में न सिर्फ श्रीमद् भगवद गीता का निचोड़ है, बल्कि उपनिषद क्या कहते हैं, वेद क्या कहते हैं, शास्त्र क्या कहते हैं कि हमारे विचार, हमारी वाणी, हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए ताकि हम बने इस पैकेज के अधिकारी। तो पांच अध्याय नारायण शास्त्र के आप तक बेहद सीधी सरल भाषा में, ताकि आप रख सकें अपने इस पैकेज को सही, यानी तन को स्वस्थ, मन को स्वस्थ, धन को स्वस्थ और अपने आपसी संबंधों को स्वस्थ। नारायण शास्त्र के प्रथम अध्याय की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर पांच अध्याय आप तक पहुंचाए जाएंगे। पांच अध्याय में से किसी भी एक अध्याय पर काम कर लीजिए और अपने तन, मन, धन संबंधों को मजबूत कर लीजिए। नारायण शास्त्र का प्रथम अध्याय। जब जब भी जीवन को सुधारने की, संवारने की, सजाने की बारी आती है, सबसे पहले फोकस करते हैं हम इस मनुष्य तन पर, हमारे इस शरीर पर, कि कैसे इसे स्वस्थ करें, कैसे इसे स्वस्थ रखें और कैसे इसे सुंदर बनाएं। सबसे पहले फोकस करते हैं हम हमारे इस मनुष्य देह पर, और कितना समय, कितना धन लगाते हैं इस पर। यदि जरा सी जान लेते हैं इस बाबत कि तन हमें कहां से मिला और कैसे मिला, ताकि इसका रख रखाव हमारे लिए बेहद आसान हो जाए, इसका मेंटेनेंस आसान हो जाए। यदि हम जान जाते हैं ये तन हमें कहां से मिला, कैसे मिला और कहां से मिला। कहते हैं, शास्त्र कहता है कि चौरासी लाख योनियां होती है। शास्त्र कहता है कि चौरासी लाख योनियां होती हैं। चौरासी लाख योनियों में सर्वश्रेष्ठ योनि कौन सी है? मनुष्य योनि। चौरासी लाख योनियों में सर्वश्रेष्ठ योनि मनुष्य योनि। मनुष्य योनि के लिए शास्त्र ये भी कहता है कि ईश्वर की सर्वोत्तम रचना है ये। ये जो मनुष्य योनि है ईश्वर की सर्वोत्तम रचना है। और शास्त्र ये भी कहता है कि मनुष्य देह देवताओं के लिए, देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। देवता भी तरसते हैं इस मनुष्य योनि को पाने के लिए। चौरासी लाख योनियों में सर्वोत्तम योनि, ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ रचना, और देवता भी तरसते हैं इस मनुष्य योनि को पाने के लिए। तो मन में सहज ये प्रश्न आता है कि चौरासी लाख योनि में दुर्लभ योनि, जिस योनि को पाने के लिए देवता भी तरसते हैं, ये योनि हमें कहां से मिली, हमें कैसे मिली और कहां से मिली? सहज ये प्रश्न आता है। तो आइए देखते हैं कि मनुष्य योनि हमें कैसे मिली और कहां से मिली, ताकि इसका रख रखाव हमारे लिए बेहद आसान हो जाए। ये मनुष्य योनि, ये मनुष्य योनि हमें मिली, उसके पहले भी हमने कई सारे जीवन जिए हैं, क्योंकि चौरासी लाख योनियां होती हैं। कई सारे हमने जीवन जिए। इन जन्मों में हमने जो जो अच्छे कर्म किए, मनुष्य योनि हमें मिली, उसके पहले भी हमने कई सारे जीवन जिए हैं, क्योंकि चौरासी लाख योनियां होती हैं। इन जन्मों में हमने जो जो अच्छे कर्म किए वो हमारे खाते में जमा होते गए। इन कर्मों पर ईश्वर की कृपा हुई और हमें मनुष्य योनि के लिए चुना गया। मनुष्य योनि हमें मिली, उसके पहले हमने कई सारे जीवन जिए हैं। उन जन्मों में हमने जो जो अच्छे कर्म किए वो हमारे खाते में जमा होते गए। अच्छे कर्म किसे कहते हैं? आपके द्वारा किया गया वो कर्म जो दूसरों को सुख पहुंचाता है, खुशी पहुंचाता है, ऐसे कर्म अच्छे कर्मों की श्रेणी में आते हैं। अच्छे कर्म हमारे खाते में जमा होते गए, उन कर्मों पर ईश्वर की कृपा हुई और हमें मनुष्य योनि के लिए चुना गया। जिस क्षण हमें मनुष्य योनि के लिए चुना गया, देवताओं ने अपने दूत हमारे पास भेजे पूछने के लिए कि तुम्हें मनुष्य योनि के लिए चुना गया है, आपको मनुष्य योनि चाहिए है क्या? आपका तत्क्षण उत्तर था कि मनुष्य योनि मुझे चाहिए है। मैं अच्छे कर्म ही इसलिए कर रहा था, अच्छे कर्म ही इसलिए कर रही थी कि मुझे मनुष्य योनि चाहिए है।
दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया कि यदि मनुष्य योनि चाहिए है, पृथ्वी पर आप जाना चाहते हैं मनुष्य योनि धारण करके, तो नर तन धारण करना चाहते हैं या नारी तन धारण करना चाहते हैं? मेरी बहनों ने चुना नारी तन, मेरे भाइयों ने चुना नर तन। तीसरा प्रश्न आपसे पूछा गया कि इस नर तन नारी तन को धारण करके आप पृथ्वी पर जाना चाहते हैं तो कितने वर्षों तक आप पृथ्वी पर रहना चाहते हैं? पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, सौ साल। यदि समझो हमने कहा कि मुझे सत्तर साल पृथ्वी पर रहना है, तो हिसाब लगाया जाता कि सत्तर साल तक यदि इस व्यक्ति को पृथ्वी पर रहना है तो कितने अनाज की जरूरत पड़ेगी। क्योंकि हमारे साथ साथ तीन पुस्तकें आती हैं, हमारा राशन कार्ड, हमारी पासबुक और हमारा काम करने का कोटा। जिस क्षण हमने नियत किया कि नारी तन के साथ हम पृथ्वी पर जाना चाहते हैं, सत्तर साल रहना चाहते हैं, हमारी पासबुक, राशन कार्ड, काम करने का कोटा, हमारे तीन पुस्तकें हमारे साथ साथ आती हैं। सबसे पहले आता है हमारा राशन कार्ड। हिसाब लगाया जाता है कि यदि सत्तर साल पृथ्वी पर रहना है तो कितने अनाज की जरूरत होगी। हिसाब लगाया दो सौ केजी की जरूरत पड़ेगी, अंदाजन दो सौ किलो अनाज चाहिएगा। आपके राशन कार्ड में ढाई सौ केजी अनाज लिखा जाता है, रिक्वायरमेंट है दो सौ केजी की, और आपके खाते में लिखा जाता है ढाई सौ किलो, और आपको दिखाया जाता है कि रिक्वायरमेंट दो सौ है, ढाई सौ लिखा है, और चाहिए है क्या? पर अपने खाते में से यानी कि राशन कार्ड में से घटत बढ़त हम स्वयं करते हैं। कैसे करते हैं अपने राशन कार्ड में से घटत बढ़त? दो तीन एग्जाम्पल आप तक पहुंचाते हैं, आपको आसानी होगी समझने में कि कैसे अपने राशन कार्ड में से हम अपना अनाज घटत बढ़त करते हैं। जैसा कि आपने जाना, शुरुआत में कहा था हमारी बहनों ने कि हमारा सेंटर चलता है हफ्ते में पांच दिन, जहां तन के रोगी मन के रोगी आते हैं अपना इलाज कराने के लिए। ऐसे ही एक जोड़ा हमसे मिलने के लिए आया, अंदाजन उम्र होगी पचास एक साल की दोनों की, और ऐसा था कि महिला की तबीयत पिछले आठ महीनों से ठीक नहीं थी, पत्नी की तबीयत, कुछ भी खाया पिया उसे जा नहीं रहा था, इलाज करा लिया देश में भी विदेश में भी, दवाइयां उसके लागू नहीं पड़ रही थी।
जब मिलने के लिए वो जोड़ा आया, उससे बातचीत करनी शुरू की महिला से, जानने के लिए कि बीमारी कैसे शरीर के भीतर पहुंची है। बातों ही बातों में सहज ही हमने उससे पूछ लिया कि पिछले आठ महीनों से तुम कुछ खा पी नहीं पा रही हो, पर उसके पहले जब भी लंच करती थी या डिनर करती थी तो थाली में जूठा छोड़ती थी क्या? भोजन जूठा छोड़ती थी क्या? वो कुछ कहती, उसके पहले ही पतिदेव बोल पड़े कि हमारी शादी को 25 साल हो चुके हैं, 25 सालों में भी एक बार भी ऐसा नहीं गया, एक दिन भी ऐसा नहीं गया जिस दिन इसने थाली में भोजन जूठा ना छोड़ा हो। नियम से, नियम से, कभी इतना कभी इतना, इतना नियम से जूठा छोड़ती है। मैं कई बार कहता हूं जूठा मत छोड़ा करो, पर इसका नियम है थाली में भोजन जूठा छोड़ती है। अगला प्रश्न हमने इनसे पूछा कि घर में लंच बनता है, डिनर बनता है, और हर घर में इतना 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 तो भोजन बच ही जाता है, किसी दिन ही ऐसा होता है कि सारा का सारा भोजन प्रयोग कर लिया गया हो। जो भोजन बचता है उसका क्या करती थी? इस पर भी पतिदेव का जवाब था कि कटोरी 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 फ्रिज में सरकाती थी। हम इससे कहते थे सर्वेंट को दे दो, हेल्पर को दे दो, वॉचमैन को दे दो, पर देती नहीं थी। जब चार पांच दिनों में भोजन खराब हो जाता था तो मैं खुद कटोरियां बाहर निकालता और डस्टबिन में फेंकता। हमने उस महिला से कहा कि तुमने तुम्हारे हिस्से का भोजन क्या किया? डस्टबिन में डाल दिया, अब कहां से भीतर जाएगा? हाँ। दूसरा केस आसानी होगी समझने में, और ये भी कि यदि हम भी ऐसा कर रहे हैं तो रुक जाए इस कार्य को करते करते। दूसरा केस, ऐसे ही पति पत्नी आए और इस वक्त भाई की तबीयत ठीक नहीं थी। उन भाई से मैंने पूछा, जोड़ा आया था मिलने के लिए, उन भाई से मैंने पूछा कि आपको क्रोध बहुत आता है क्या? क्योंकि कोई भी बीमारी हो सबसे पहले आपका खाना छूटता है, कोई भी बीमारी हो खाना पीना बंद होता है आपका। हमने उससे पूछा कि भैया आपको क्रोध आता है क्या? जवाब पत्नी ने दिया कि इनके तो नाक पर ही गुस्सा बैठा रहता है।
पत्नी आगे बोल पड़ी कि हफ्ते में सात दिन में से दो तीन दिन तो ऐसा होता है कि थाली सामने आती है, यदि खुद के स्वाद का ना हो, खुद के टेस्ट का ना हो, तो इतना गुस्सा भीतर है कि थाली की थाली उठाकर फेंकते हैं। और नियम है, नियम है कि कुछ न कुछ मीन मेख निकाल कर ही भोजन भीतर डल जाता है। नियम से मीन मेख निकालते, ये ऐसा क्यों बना, ये ऐसा क्यों बनाया। हमने कहा भैया तुमने तुम्हारे हिस्से का भोजन थाली फेंकी और जो मिलता है इतना मीन मेख निकाल कर खाते हो। जो भोजन अरबों लोगों को दुर्लभ है, हमें इतनी आसानी से मिलता है, हम बजाय हाथ जोड़कर खाने के इसे उठाकर फेंकते हैं। कहां से भीतर जाएगा, कहां से भीतर जाएगा? तो अपने राशन कार्ड में से घटत बढ़त हम स्वयं करते हैं। अगली पुस्तक हमारे पास आती है, आप समझ गए ना राशन कार्ड में से घटत बढ़त हम स्वयं कैसे करते हैं। एक सीधा सरल सा एग्जाम्पल ताकि आपको समझने में और अधिक आसानी हो, समझने में कि राशन कार्ड में से घटत बढ़त हम किस तरह करते हैं। अब अधिकांश यहाँ पर माताएं बहनें बैठी हुई हैं। हम अपने बच्चों को नियम से टिफिन देते हैं, नियम से टिफिन देते हैं और नब्बे प्रतिशत टिफिन का फिक्स मेनू है दो पराठे और सूखी सब्जी, फिक्स मेनू है सबका। बच्चा छोटा हो कि बड़ा हो, दो पराठे और सब्जी। जब स्कूल से बच्चा घर आता है, सबसे पहले बैग रखा, माँ का काम होता है उसका टिफिन निकाला, चेक किया। टिफिन में यदि हमने देखा कि आधी पौनी रोटी वापस आई है, उस बच्चे से पूछते हैं खाया क्यों नहीं, वापस कैसे लेकर आया, पूछते हैं उससे, नहीं नहीं खाया, छोड़ दिया। और ये दोनों रोटी भी खा ली, फिर भी पूछते हैं कि तूने खाई क्या दोनों रोटी? बोला हाँ मैंने भी खाई, दोस्तों को भी खिलाई। अभी देखिए, यदि दो तीन दिन लगातार आधी पौनी रोटी टिफिन में वापस आती है तो हमारा अगला कदम क्या होगा? उसे हम अगले दिन से एक रोटी डालना शुरू कर देंगे, एक रोटी छोड़ देंगे कि रोज वेस्ट करता है, एक रोटी ही टिफिन में बस है।
बराबर है कि नहीं? और यदि रोज दो रोटी खा रहा है और कहता है कि मैंने भी खाई, दोस्तों को भी खिलाई, आपका अगला कदम क्या होगा? एक रोटी और टिफिन में बढ़ा देंगे कि तू भी खा, तेरे दोस्तों को भी खिला। तो ऐसे ही हमारे खाते में से वो घटत बढ़त करता है यदि हम अन्न का सदुपयोग करते हैं तो। और एक सुंदर सा एग्जाम्पल जरूर जो सत्य घटना है आप तक पहुंचाना चाहूंगी इस बाबत, जो राशन कार्ड की बाबत। एक महिला जो कि पैंतीस एक साल की अंदाजन होगी, अस्वस्थ बीमार। हम जब कारण जानना चाह रहे थे, उससे बातचीत करना शुरू किया। उसने खुद ने फिर बताना शुरू किया कि जब मैं नई नई शादी होकर आई, मेरी सासू माँ से बनती नहीं थी, मैंने उसे परेशान करने की ठानी, सासू माँ को परेशान करने की ठानी। खुद बीमार एकदम, पैंतीस चालीस उम्र की महिला, बीमार एकदम। बात करते करते उसने बताना शुरू किया अपनी बात कि अपनी सासू, जब हमारी सासू माँ की मेरी बनती नहीं थी, मैंने उन्हें परेशान करने की ठानी। मैंने कहा कैसे परेशान करती थी तुम अपनी सासू माँ को? तो बोला जिस दिन मैं और मेरे पति जल्दी खाना खा लेते थे और सासू माँ और ससुर जी बाद में खाना खाने वाले होते, तो उनके भोजन में नमक मिर्ची अधिक डाल देती ताकि वो खा ना पाए। इस तरह से उन्हें परेशान करती थी। हंसने का विषय नहीं है ये, गंभीरता का विषय है। मैंने कहा तुमने उस वक्त उनका खाना छुड़ाया क्योंकि नमक मिर्ची अधिक डालने के बाद सास ससुर खाना नहीं खा पाते थे, तुमने उनका छुड़ाया, तुम्हारा अभी छूट गया है ना। हाँ, और तुम्हारे पति ने तुम्हारा साथ दिया। जब सासू माँ बेटे से कहते थे कि तुम्हारी पत्नी नमक मिर्ची अधिक डालती है, जरा ध्यान दो, बोला मेरी पत्नी ऐसा नहीं कर सकती, ये तुम ही डालती होगी। कर्म उसके भी बंधे थे। अब उसका समय लग रहा है, उसका धन लग रहा है, बीमारी तुम भोग रही हो। तो अपने राशन कार्ड में से घटत बढ़त हम स्वयं करते हैं। दूसरी पुस्तक आपके साथ आती है, आपके काम करने का कोटा। आप लिखवा कर लाते हैं कि ये ये काम मैं पृथ्वी पर जाकर करूंगा या करूंगी, पर यदि आप अपना काम किसी और से करवाते हैं तो सोच लीजिए किसी और का काम आपको करना पड़ेगा।
एक छोटा सा सत्य एग्जाम्पल, क्योंकि नित्य नए लोगों से मिलने का काम पड़ता है, हफ्ते में पांच दिन सेंटर चलता है, नित्य नए नए लोगों से काम पड़ता है मिलने का, और सीखने मिलती है बहुत सारी चीजें, लोगों से सीखा और लोगों तक ही पहुंचा रहे हैं। हमारे सेंटर पर एक लगभग साठ वर्षीय महिला आती है नियमित सेवा देने के लिए। उसने बताया कि उसके पैंतीस साल का बेटा सीए, एमबीए, उच्च शिक्षित, उच्च पद आसीन, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है, बहुत मेहनती है और ईमानदारी के साथ अपना काम भी करता है, पर उसका बॉस उसके काम से संतुष्ट नहीं है। उसका बॉस उसे नियमित परेशान करता है, अतिरिक्त कार्यभार करने के लिए देता है। उसकी ड्यूटी आठ बजे तक की है, रात को ग्यारह बजे तक भी उसे छुट्टी नहीं मिल पाती। तो ऐसा कुछ उपाय बताएं कि मेरा बेटा आठ बजे अपनी ऑफिस से फ्री हो जाए। हमने थोड़े जब तक बताए पर नतीजा नहीं आ रहा था। हमने उनसे कहा कि अपने बेटे को ही यहां ले आइए, बेटे से मिल लेते हैं, पता चलेगा कि कहाँ रुकावट आ रही है। और बेटे के स्वभाव के बारे में थोड़े से मां से जानकारी हमें मिल गई थी। जब बेटा मिलने के लिए आया, हमने सहज ही उससे पूछा कि कितने बजे ऑफिस जाते हो? नौ बजे। कितने बजे उठते हो? साढ़े आठ। आधे घंटे में तुम्हारा सारा काम हो जाता है? बोला हाँ हो जाता है। और हमें पहले से मालूम था, स्वभाव इसका क्रोधी स्वभाव था, और निकल ऑफिस जाने के पहले पूरा घर हिला देता था कि खुद का सामान ठिकाने पे रखता नहीं था। मोबाइल कहाँ पर, चश्मा कहाँ पर, जूते कहाँ पर, बैग कहाँ पर। और सुबह जब सामान नहीं मिलता, माँ पे चिल्लाता, ये सामान किधर है, ये सामान किधर है, ये सामान किधर है। और जो नाश्ता करता था टेबल पे वैसे ही प्लेट छोड़कर जाना। हमने उसे प्रेम से समझाया कि तुम्हारा जो काम है सामान एक जगह रखना, जो जूठा भोजन जो जूठ प्लेट रखते हो, प्लेट उठा के बाद प्लेट नाश्ता करने के बाद यथास्थान रखना, ये सारा काम तुम व्यवस्थित करके जाओ ताकि तुम्हें ऑफिस में अतिरिक्त कार्य नहीं करना पड़ेगा। तुम यहाँ का अपना काम सारा दूसरों से करवाते हो जो तुम्हें करना चाहिए, इसलिए वहां पर तुम्हें दूसरों का काम करना पड़ता है। बोला आंटी ऐसा होता है क्या? मैं नहीं मानता। मैंने कहा ऐसा होता है, तुम सात दिन एक्सपेरिमेंट कर लो, एक नतीजा नहीं मिलता तो छोड़ देना।
उस बेटे का तीसरे दिन फोन आया कि यस इट वर्क्स, मुझे आज 8 बजे ही बॉस ने छोड़ दिया, मैं घर से अपना काम करके निकलता हूं, ऑफिस में मुझे उतना ही काम करना पड़ता है, दूसरों का काम नहीं करना पड़ता। यदि आप अपना काम सही तरीके से कर लेते हैं तो आपको दूसरों का काम नहीं करना पड़ता। तो काम करने का कोटा यानी आपकी पा-, काम करने की पुस्तक भी आपके साथ आती है। तीसरी पुस्तक जो आपके साथ आती है आपकी पासबुक। कितना धन आपको चाहिए है आप लिखवा कर लाए हैं। घटत बढ़त हम कैसे करते हैं, आप तक 5 अध्याय पहुंचेंगे, आप समझ जाएंगे कि इस धन में बढ़ोतरी कैसे करते हैं, हम बरकत कैसे करते हैं, घटाते कैसे। हर अध्याय में धन की बाबत आपको उत्तर मिलते जाएंगे। और एक बात मैं अवश्य कहना चाहूंगी कि 5 अध्याय जो आप तक पहुंच रहे हैं आज, उन 5 अध्यायों को ध्यान से सुन लीजिए और किसी भी एक अध्याय पर काम करना शुरू कर दीजिए, 5 में से एक अध्याय, और बना लीजिए अपने पैकेज को स्वस्थ। पैकेज यानी तन मन धन संबंधों को स्वस्थ। अब यही व्याख्यान माला हमारी वकीलों के बीच चल रही थी, नारायण शास्त्र चल रहा था, और जब हमने ऐसा कहा कि 5 अध्याय ध्यान से सुन लीजिए, उसमें से किसी भी एक अध्याय पर काम करना शुरू कर दीजिए और नतीजे तन मन धन संबंध स्वस्थ। 300-400 की गैदरिंग थी भाई जी, उसमें से एक व्यक्ति खड़े हो गए, वकील पढ़े लिखे थे। उन्होंने कहा कि हम आपका पूरा नारायण शास्त्र सुनेंगे, पांचों अध्याय भी सुनेंगे, उस पर, उसमें से एक अध्याय पर काम करना भी शुरू कर देंगे, पर नतीजे आने में कितना समय लगेगा? यानी हमारे इस पैकेज को स्वस्थ होने में, तन मन धन संबंधों को स्वस्थ होने में कितना समय लेगा आपका नारायण शास्त्र का एक अध्याय? क्योंकि हम योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, प्राणायाम करते हैं, डाइट करते हैं, तो शरीर पर असर आने में 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना तो लगता है। तो यदि हम आपकी कही बातों के अनुसार यदि काम करना शुरू करते हैं तो कितना समय लगेगा? हमने कहा तत्क्षण नतीजे आने शुरू हो जाएंगे, तत्क्षण। अगला प्रश्न था उनका वकील का कि what do you mean by तत्क्षण?
तत्क्षण का मतलब क्या? हमने बताया उनको तत्क्षण का मतलब क्या, कि कार्बन ले लीजिए, एक पेपर ले लीजिए, दो पेपर ले लीजिए, एक कार्बन ले लीजिए, एक पेपर ऊपर नीचे कार्बन नीचे पेपर। जब ऊपर लिखना शुरू करते हैं, नीचे के पेपर तक संदेश जाने में कितना समय लगता है? तत्क्षण। ऐसा ही नतीजा आपको तत्क्षण मिलना शुरू हो जाएगा जब आप इस अध्याय पर काम करना शुरू कर देंगे। और ऐसा भी, ऐसा भी प्रबल विश्वास है कि जिस मानसिक अवस्था के साथ, जिस शारीरिक व्यवस्था के साथ आप इस हॉल में पधारे थे, आपकी मानसिक अवस्था में परिवर्तन, आपके शारीरिक व्यवस्था में परिवर्तन, ऐसा प्रबल विश्वास है कि बैठे बैठे आपको अच्छा लगना शुरू हो जाएगा कि हाँ पहले से बेहतर है, बेहतर है, बेहतर है, बेहतर है। अब जब आपने आपसे कहा कि राशन कार्ड, पासबुक काम करने का कोटा, आपकी तीन पुस्तकें आपके साथ आती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, आपने कहा कि सत्तर साल पृथ्वी पर रहना चाहते हैं, तो अगला प्रश्न आपसे पूछा कि बचपन कैसा चाहिए, जवानी कैसी चाहिए, बुढ़ापा कैसा चाहिए, अंत समय कैसा चाहिए। पचासों प्रकार के बचपन, पचासों प्रकार के जवानी, बुढ़ापा सब आपके सामने दिखा दिया गया कि इसमें से चुन लीजिए बचपन, जवानी, बुढ़ापा, अंत समय कैसा चाहिए है। जो जीवन आप वर्तमान अवस्था में जी रहे हैं, इसका चुनाव आपने खुद ने किया था। पर यदि वर्तमान अवस्था में आप खुश और संतुष्ट नहीं हैं, तो इस क्षण भी आपको अधिकार है। जिस तरह का जीवन आप जीना चाहते हैं उस तरह का जीवन आप जी सकते हैं जीने के लिए। तो क्या परिवर्तन करने होंगे, क्या चीजें स्वीकारनी होगी, हर अध्याय में आपको कुछ न कुछ टिप्स मिलते जाएंगे ताकि आप जिस तरह का जीवन जीना चाहते हैं उस तरह का जीवन जी सकें। तो बचपन, जवानी, बुढ़ापा, अंत समय हमारा अपना चुनाव था। यदि वर्तमान अवस्था में खुश और संतुष्ट नहीं है तो क्या परिवर्तन करने हैं, हर अध्याय में आपको उत्तर मिलते जाएंगे। हमें हक है एक सुंदर, स्वस्थ, सफल, सार्थक जीवन जीने का, क्योंकि हम नारायण के संतान हैं।
अगला प्रश्न आपसे पूछा गया कि आप सत्तर साल पृथ्वी पर रहना चाहते हैं तो सेवा करना चाहते हैं या सेवा करवाना चाहते हैं, दूसरों की सेवा करना चाहते हैं या दूसरों से सेवा करवाना चाहते हैं। दो बोर्ड वहां टंगे हुए थे, दोनों में से आपको एक चुनना था कि मे आई हेल्प यू या आई नीड हेल्प। अभी आपका जो उत्तर होगा उस अनुसार ही है इस कथा, ये कथा आगे बढ़ती जाएगी, कथा यानी नारायण शास्त्र आगे बढ़ता जाएगा। क्या उत्तर मांगे माने आपका? सेवा करना चाहते हैं। आपने चुना सेवा करना। आपका उत्तर सुनकर नारायण को अति, आपने चुना सेवा करना। आपका उत्तर सुनकर नारायण को अति प्रसन्नता हुई, अति। उन्होंने कहा, कॉम्प्लीमेंट दिया है आपको, सुंदर सा उपहार दिया है कि यदि मेरे बच्चे सेवा करना चाहते हैं तो क्या सहयोग नारायण की तरफ से रहेगा। देख लीजिए जरा सा, नारायण शास्त्र पहुंच रहा है आप तक और पहला अध्याय आप तक। यदि आप तन से सेवा देते हैं दूसरों को तो नारायण कहते हैं कि आपके तन को स्वस्थ रखने की जिम्मेदारी मेरी है। यदि आप तन से सेवा देते हैं दूसरों को तो नारायण कहते हैं कि आपके तन को स्वस्थ रखने की जिम्मेदारी मेरी है। और यदि धन से योगदान देते हैं, क्योंकि सेवा होती है तन से, सेवा होती है धन से। यदि आप धन से योगदान देते हैं तो आपके धन को मल्टीप्लाई करने की जिम्मेदारी मेरी है, ऐसा नारायण कहते हैं, है ना। यदि तन से सेवा देते हैं, तन को स्वस्थ रखने की जिम्मेदारी मेरी, धन से सेवा देते हैं, धन से, धन के बढ़ोतरी करने की जिम्मेदारी मेरी। पर छोटी सी शर्त है। आप लोग देखते हैं ना, बाहर बड़े बड़े बैनर लगे होते हैं कंपनियों के, 60% सेल, 80% डिस्काउंट, 90% डिस्काउंट। बड़ी बड़ी कंपनियों का आता है बैनर, 90% डिस्काउंट, पर छोटा सा स्टार लगा होता है कि कंडीशन अप्लाई। नारायण कहते हैं कि तन की सेवा देंगे, तन आपका स्वस्थ रखूंगा, उसकी जिम्मेदारी मेरी है, पर छोटी सी शर्त मेरी भी है। क्या शर्त है? कि तन के साथ आपका मन जुड़ा होना चाहिए।
जब आप तन की सेवा देते हैं, तन की सेवा के साथ आपका मन जुड़ा होना चाहिए। यदि मन जुड़ा हुआ है तन की सेवा के साथ, तो मैं बाध्य हूं आपको स्वस्थ रखने के लिए। बाध्य हूं, कहते हैं बाध्य हूं तन को स्वस्थ रखने के लिए। हमने देखा क्योंकि पिछले 25 साल से इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, कितने नित नए लोगों से मिलते हैं। ये देखा हमने कि 100% लोग, 100% लोग सेवा करते हैं, सेवा देते हैं, तन की सेवा देते हैं, पर संवादों के साथ। तन की सेवा देते हैं पर मन जुड़ा हुआ नहीं होता। मैंने ही ठेका ले रखा है क्या? सारे दिन मैं ही खटती रहती हूं, मैं ही खटता रहता हूं। कितने संवादों के साथ सेवा देते हैं। संवाद समझ रहे हैं ना आप? हम्म, कि मैंने ही ठेका ले रखा है क्या, सारा कुछ मेरे ही जिम्मे है क्या, मैं भी थक जाता हूं, कर जाता हूं। कितने संवादों के साथ। यदि संवादों के साथ सेवा देते हैं, नारायण कहते हैं, तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है तुम्हारे तन को स्वस्थ रखने की। यदि इस भाव के साथ सेवा देते हैं कि नारायण कर तू रहा है, माध्यम मुझे बना रहा है, तेरा धन्यवाद है। यदि ऐसी व्यवस्था के साथ हम सेवा देते हैं, बारंबार ये भाव कि नारायण कर तू रहा है, माध्यम मुझे बना रहा है। नारायण कहते हैं कि ऐसी अवस्था में मैं बाध्य हो जाता हूं तुम्हें स्वस्थ रखने के लिए, तुम्हें स्वस्थ करने के लिए, तुम्हें स्वस्थ रखने के लिए। यदि संवादों के साथ सेवा देते हैं, मेरी जिम्मेदारी नहीं है तुम्हारे तन को स्वस्थ रखने की। एक एग्जाम्पल ताकि आपके लिए आसान हो कि तन और मन का जुड़ाव किसे कहते हैं। आजकल की महिलाएं बेहद होशियार, स्मार्ट, एक्सपर्ट, घर भी संभालती हैं, बाहर भी संभालती हैं, दोनों क्षेत्र संभालती हैं। ऐसी अवस्था में जब उनके पास अति व्यस्त जीवन जी रहे हैं, घर भी संभालते, बाहर भी संभालते, ऐसी अवस्था में जब उनके पास पीहर से फोन आता है, मैके से फोन आता है कि मां की तबीयत ठीक नहीं है, दौड़े दौड़े जाते हैं सेवा देने के लिए पूरे मन से। वहां सेवा देकर बारंबार उनसे ये भी कहकर कि वापस कुछ काम होगा तो बुला लेना, आधी रात को भी तैयार हूं मैं। वहां पूरी सेवा देकर घर वापस आते हैं और मन में एक संतुष्टि होती है कि हम उनके कुछ तो काम आए।